Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे सेंटेंस इंप्रूवमेंट के कुछ क्वेश्चंस और इस वीडियो क्लास में मैंने कुछ रियल क्वेश्चंस लिए हैं। ये क्वेश्चंस पूछे गए थे IBPS clerk प्री एग्जाम में 15 दिसंबर 2018 को। ये रियल क्वेश्चंस हैं, बैंक clerk एग्जाम के ये क्वेश्चंस हैं, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस bank PO एग्जाम में, डबल ए ओ एग्जाम में और दूसरे सभी इंश्योरेंस एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डायरेक्शन पार्ट दिया है, इसको आपको ज़रूर पढ़ना है। और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि इस क्वेश्चन में करना क्या है। यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है और सेंटेंस का एक पर्टिकुलर पार्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बोल्ड में लिखा गया है। इस बोल्ड पार्ट को यदि आपको लगता है कि ये बोल्ड पार्ट ग्रामेटिकली और कॉन्टेक्चुअली रॉन्ग है, गलत है, तो इसको आपको रिप्लेस करना है दूसरे करेक्ट पार्ट से। यहाँ पर जो यहाँ पर जो अलग अलग वेरिएंट इसके दिए हैं, तो इसमें से कोई ऑप्शन आपको चूज करना है और यहाँ पर रिप्लेस करना है। तो वो ऑप्शन क्या होगा वही फिर आपका इसमें आंसर होगा। तो ये सिंपल बेसिक क्वेश्चंस हैं और बैंक clerk एग्जाम के क्वेश्चन हैं, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शंस मिलते हैं आपको पर्टिकुलरली bank PO एग्जाम में, वो कभी-कभी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकते हैं। जैसे उसमें वन और two, one two, one two and three and all, इस तरह से ऑप्शंस दे सकते हैं, तो उसमें क्वेश्चन थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, यदि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो इन क्वेश्चंस को आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं एक्यूरेसी के साथ। अब यहाँ पर देखिए सेंटेंस को पढ़ते हैं, combined effect of growing population, rising incomes and expanding cities. यहाँ पर हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं? यहाँ पर हमारे देश की जो स्थिति है, हमारे देश का जो स्टेटस है, हमारे देश में जो हो रहा है उसकी इसमें बात हो रही है कि ग्रोइंग पॉपुलेशन, बढ़ती हुई आबादी, राइजिंग इनकम, बढ़ती हुई इनकम और expanding cities, cities that are expanding, income that is rising, population that is growing. ठीक है, ये करेंट में ये सारे काम चल रहे हैं, तो इसीलिए इसमें हम इसमें हमने प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज किया है। पॉपुल ग्रोइंग पॉपुलेशन का मतलब है कि population that is growing currently, income that is rising currently and cities that are expanding currently. ठीक है, तो इसलिए इस करेंट इस करेंट स्टेटस को दिखाने के लिए यहां पर हमने इस प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया है। और यहां पर पॉपुलेशन क्या है, नाउन है, नाउन को मॉडिफाई किया है हमने एडजेक्टिव से। ये ग्रोइंग जो है ये एक्चुअली एडजेक्टिव का काम यहां पर कर रहा है। इनकम एक नाउन है, इससे पहले लगा है राइजिंग, तो ये एक एडजेक्टिव है, और सिटीज से पहले एक्सपेंडिंग लगा है तो ये एक एडजेक्टिव है।
ठीक है, अब एडजेक्टिव, प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल दो एडजेक्टिव्स होते हैं ये, और इनके अलग अलग फंक्शन होते हैं, ये अलग अलग चीज़ों को इंडिकेट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए इफेक्ट्स, इफेक्ट्स भी अपने आप में नाउन है, तो इसको भी हम किससे मॉडिफाई करेंगे, इसको भी हम मॉडिफाई करेंगे एडजेक्टिव से। लेकिन यहाँ पर हम कौन सा एडजेक्टिव लगाएंगे, यहाँ पर हम पास्ट पार्टिसिपल लगाएंगे। यहाँ पर हम in place of combined effects we will say combined effects. ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम बता रहे हैं कि इफेक्ट, किस इफेक्ट की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर उस इफेक्ट की बात कर रहे हैं जो कि ग्रोइंग पॉपुलेशन, राइजिंग इनकम और एक्सपेंडिंग सिटीज की वजह से जो इफेक्ट क्रिएट हो रहे हैं या जो हो चुके हैं। तो कंबाइंड इफेक्ट का मतलब है कि ऐसे इफेक्ट जो, जो ग्रोइंग पॉपुलेशन या राइजिंग इनकम की वजह से हो रहे हैं, उनका, उनका जो इफेक्ट है उसको, उसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो हम ऐसे इफेक्ट की बात नहीं कर रहे हैं जो हम ऐसे इफेक्ट की बात नहीं कर रहे हैं जो कंबाइन किया जा रहा है। We are not talking about combining effects, क्योंकि कंबाइनिंग इफेक्ट्स का मतलब होगा effects that are being combined, जो कि गलत होगा। यहां पर तो हम कंबाइंड इफेक्ट्स की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये जो तीन एक्शन हो रहे हैं, ग्रोइंग पॉपुलेशन, राइजिंग इनकम और एक्सपेंडिंग सिटीज, इनका मिला जुला इफेक्ट क्या है। तो यहां पर हमको ईडी फॉर्म चाहिए, तो यहां पर हम बोलेंगे कंबाइंड इफेक्ट्स ऑफ। ठीक है, ये जो इफेक्ट है ये किस टाइप का है, इसकी स्टेट क्या है, ईडी फॉर्म से हम स्टेट बताते हैं। जैसे यदि मैं बोलूं कि I am a tired person या I am tired, तो टायर्ड क्या बता रहा है, मेरी स्टेट बता रहा है कि मैं किस कंडीशन में हूं, मेरी कंडीशन क्या है। तो इफेक्ट का, इफेक्ट की यहां पर इफेक्ट किस तरह का इफेक्ट की हम बात कर रहे हैं वो यहां पर बताना है। इफेक्ट कौन सा इफेक्ट, कंबाइंड इफेक्ट। और कंबाइंड इफेक्ट कहां से आ रहा है, ग्रोइंग पॉपुलेशन, राइजिंग इनकम और एक्सपेंडिंग सिटीज से। तो इसलिए यहां पर हम, यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा second, combined effects of. I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। इसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल और पास्ट पार्टिसिपल का कॉन्सेप्ट आपसे पूछा गया है, आपका वो टेस्ट किया गया है, तो इसको आपको अच्छे तरीके से थोड़ा सा समझना होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, heavily invest in technology has resulted in. देखिए इसको कैसे आप एनालाइज करेंगे। Has resulted in, resulted in का मतलब क्या होता है कि यदि मैं बोलूं कि A has resulted in B, मतलब ए की वजह से बी हो रहा है, ठीक है, तो ए क्या हो सकता है, यदि नाउन, यदि ग्रामर के हिसाब से देखें तो ए क्या होगा, ए कोई भी नाउन होगा, ठीक है, कोई भी चीज का नाम होगा, तो उस ए की वजह से ये बी हो रहा है। रिजल्टेड इन का मतलब है कि इस चीज में वो चेंज हो रहा है, उसका रिजल्ट ये आ रहा है।
अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, heavily invest in technology has resulted in more than half the transactions taking place online. मतलब किसी चीज की वजह से किसी चीज का रिजल्ट क्या आ रहा है कि हाफ जो ट्रांजैक्शन है वो ऑनलाइन हो रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक नाउन चाहिए यहाँ पर, और इन्वेस्ट का जो नाउन फॉर्म है वो क्या होगा, इन्वेस्टमेंट होगा। ठीक है, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट वर्ड आएगा, और इन्वेस्टमेंट आप किसमें किसमें करते हैं, टेक्नोलॉजी में। इन्वेस्टमेंट किसमें बात हो रही है यहाँ पर, you are doing investment in what, you are doing investment in technology. तो यहाँ पर इन प्रपोजिशन भी यहाँ पर चाहिए। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं heavy investment in technology has resulted in more than half the transactions taking place online, reducing banks dependence on costly branches. Heavy online transaction की वजह से क्या हो रहा है कि बैंक्स का जो डिपेंडेंस है कॉस्टली ब्रांचेस पर वो थोड़ा सा कम हो रहा है इन्वेस्ट टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट की वजह से। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं हैवी इन्वेस्टमेंट नाउन है और हैवी एक एडजेक्टिव है, तो हैवी इन्वेस्टमेंट आप बोल सकते हैं। इसमें एक्चुअली इन नहीं है तो ये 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 वाला जो ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें इन नहीं है। अब देखिए यहाँ पर ए लगा हुआ है, ए आप कब बोलते हैं, ए एक्चुअली इन्वेस्टमेंट काउंटेबल भी हो सकता है, अनकाउंटेबल भी हो सकता है। आ, इसको आप इस इसमें आप एस लगा के इसको यूज कर सकते हैं यदि आप अलग अलग सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, तो इसमें इन्वेस्टमेंट्स भी आप बोल सकते हैं। लेकिन इसमें देखिए ए भी आप लगा सकते हैं, लेकिन ए आप तब लगाएंगे जब आप एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन की बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं। लेकिन इसमें टेक्नोलॉजी में जो इन्वेस्टमेंट है वो तो अलग अलग डायरेक्शंस में, अलग अलग सेक्टर्स में हो रहा है, तो इसलिए एक, एक ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन नहीं है, इसलिए ए यहाँ पर इनएप्रोप्रिएट रहेगा। इसके अलावा इसमें इन भी नहीं है, तो इसमें सही आंसर आपका होगा हैवी इन्वेस्टमेंट इन। ठीक है, फर्स्ट आपका आंसर इसमें होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको एनालाइज करना है और जितना अच्छा आप एनालिसिस कर पाएंगे इन क्वेश्चंस का और बैंकिंग एग्जाम्स में, उतना इफेक्टिवली आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब हम देखते हैं question number third, experts reckon. Reckon का मतलब क्या है? रेकन का मतलब है किसी चीज को, किसी चीज के बारे में किसी की ओपिनियन होना। जैसे यहाँ पर एक्सपर्ट्स रेकन का मतलब है कि एक्सपर्ट्स की ओपिनियन है, experts are of the opinion. एक तो इसका मतलब ये निकल सकता है, रेकन का मतलब कैलकुलेट करना भी होता है, हिसाब लगाना। ठीक है, काफी सोच विचार के बाद हिसाब लगाना या उस पर डिस्कस करना, किसी चीज को स्टेब्लिश करना, उसको हम बोलते हैं रेकन। तो experts reckon that in the next four years, यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, next four years steel making capacity has increased. जब हम यहां पर फ्यूचर की बात कर रहे हैं नेक्स्ट फोर इयर्स, तो ये फ्यूचर वाला जो पार्ट है इसके साथ प्रेजेंट टेंस हैज ये कनेक्ट नहीं हो सकता।
इस फ्यूचर को आपको फ्यूचर के साथ जोड़ना होगा। तो फ्यूचर वाला पार्ट कौन सा है इसमें, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, विल हैव इंक्रीज्ड, ये है इसमें फ्यूचर। देखिए ये प्रेजेंट टेंस में है, ये प्रेजेंट टेंस में है, ये प्रेजेंट टेंस में है। केवल सेकंड जो ऑप्शन है ये फ्यूचर टेंस की बात कर रहा है। Expert reckon that in the next four years, मतलब एक्सपर्ट ऐसा मानते हैं कि अगले चार साल में स्टील मेकिंग कैपेसिटी जो होगी will have increased, will have increased मतलब बढ़ चुकी होगी, इंक्रीज कर चुकी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रामर के हिसाब से विल हैव लगा है तो हैव के साथ यहाँ थर्ड फॉर्म लगी है, तो विल हैव इंक्रीज्ड यहाँ पर सही है। विल हैव इंक्रीज्ड के साथ और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पर। और यहाँ पर बाय इसलिए लगेगा क्योंकि यहाँ पर हम परसेंटेज में इंक्रीमेंट की बात कर रहे हैं। जब हम परसेंटेज में इंक्रीमेंट की डिक्री या डिक्रीज की बात करते हैं तो उसको हम बाय से लिखते हैं, ठीक है। कि स्टील मेकिंग कैपेसिटी जो है वो 50% से, 50% नहीं 50% से वो बढ़ चुकी होगी। यदि अभी 100 की कैपेसिटी है तो फिर 100 का 50% 50 होता है तो 150 वो हो जाएगी, ठीक है। फिर 150 का 50% बढ़ेगा। तो इस तरीके से बाय से हम मेजर करते हैं, बाय से हम जो इंक्रीज हो रहा है उसकी डिग्री क्या है उसको हम बताते हैं, ठीक है। जैसे it, it will increase by ten percent, it will increase by twenty percent, it will increase by fifteen percent. तो जो डिग्री ऑफ मेजरमेंट हम बताते हैं वो हम बताते हैं बाय से। और ग्रामर के हिसाब से विल हैव सही है और इंक्रीज सही है, तो इसमें जो आपका आंसर होगा वो होगा सेकंड, ठीक है। ऐसे करना है इन क्वेश्चंस को। एक क्वेश्चन और देखते हैं हम। The report stressed the need to broaden access to health, education and, देखिए रिपोर्ट, रिपोर्ट किस चीज पर स्ट्रेस करती है? Report stress the need to broaden access. यहां पर हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है, broaden access to health educate to health education and. अब यहां पर भी आपको जब एंड से आप जोड़ेंगे यहां पर, तो यहां पर भी आप इस, आपको इसका इक्विवेलेंट देखना पड़ेगा, इक्विवेलेंट लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है तो यहां पर एक कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए यहां पर भी आपको टू प्लस वी वन या उसका इक्विवेलेंट आपको लगाना होगा। तो यहां पर भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगानी पड़ेगी। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किसमें दी है? फर्स्ट में दी है। यदि आप फर्स्ट ऑप्शन लगाएंगे तो ये सेंटेंस हो जाएगा the report stressed the need to broaden access to health, मतलब इस रिपोर्ट ने ये स्ट्रेस किया कि हेल्थ के प्रति, हेल्थ, हेल्थ सेक्टर में हमारी जो एक्सेस है उसको ब्रॉड किया जाए, एजुकेशन सेक्टर में जो हमारी एक्सेस है उसको ब्रॉड किया जाए, as well as promote as well as promote financial inclusion to bring down inequality levels, और फाइनेंशियल इंक्लूजन को शामिल किया जाए ताकि जो असमानता है उसका जो लेवल है, जो इनइक्वलिटी है उसको नीचे लाया जा सके। ठीक है, तो यहाँ पर आपको in order to maintain consistency यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन है ये सही होगा। यहाँ पर the report stress the need to broaden access to health, education as well as promote financial inclusion to bring down inequality level. इस तरीके से ये सेंटेंस आपका बनेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। Climate scientist say that meteorological factors are played an important role in the high population level detected in the city. Climate scientist क्या कह रहे हैं कि मेटेरियोलॉजिकल जो फैक्टर है, मौसम से संबंधित जो फैक्टर्स हैं, उनका रोल हो सकता है, they can play, they are playing an important role. High population, high high pollution में उस, उनका एक इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। High pollution levels, high pollutions में मेटेरियोलॉजिकल फैक्टर्स का एक इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। और ये जो पॉल्यूशंस लेवल हैं, हाई पॉल्यूशंस लेवल हैं, इनको कहाँ पर डिटेक्ट किया गया है? Detected in the city. High pollutions, high pollution levels that have been detected in the city. देखिए यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं कि high pollution levels that have been detected in the city. Detected का मतलब है they are, they have already been detected, उनको ऑलरेडी डिटेक्ट किया जा चुका है, यानी यहां पर हम पास्ट टेंस की बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहां पर आपको पास्ट टेंस आप लगा सकते हैं यहां पर। अब देखिए यहां पर फैक्टर्स जब लिखा है तो फैक्टर्स के साथ हम will like playing तो लगाएंगे नहीं, ये तो एकदम गलत स्ट्रक्चर है। विल और विल के बाद लाइक, लाइक के बाद प्लेइंग, यहाँ पर वर्ब की वर्ब फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म और यहाँ पर ING form. Will like playing का क्या मतलब होगा? ठीक है, तो यहाँ पर ये गलत है। फैक्टर्स अगर वर आप लगा रहे हैं तो फिर प्लेइंग होना चाहिए यहाँ पर, तो ये भी गलत हो गया। फैक्टर्स प्लेइंग हो नहीं सकता क्योंकि इसके पहले आर लगेगा यहाँ पर। इस तरीके से एलिमिनेट भी कर सकते हैं। अब बचा ये वाला, देखिए ग्रामर के हिसाब से देखिए कुड हैव सही है, कुड के साथ इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है और कुड हैव के साथ, कुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है। तो ग्रामर के हिसाब से ये जो स्ट्रक्चर है आपका, ये जो कंस्ट्रक्शन है ये सही है और ये पास्ट टेंस में भी है, तो आपका कॉन्टेक्स्ट वाइज भी ये सही है फर्स्ट जो ऑप्शन, और ग्रामर वाइज भी सही है। तो आपका इसमें जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। तो climate scientist say that meteorological factors could have played an important role in the high population levels detected in the city. मतलब पॉल्यूशन का जो हाई लेवल्स हैं जिनको सिटी में डिटेक्ट किया गया है, उसका, उसका, उसके पीछे मेटेरियोलॉजिकल फैक्टर्स हो सकते हैं।
हो सकता है, could have का मतलब है ऐसा हो सकता है, तो पास्ट में बात हो रही है तो इसलिए हम यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म मतलब फर्स्ट जो ऑप्शन है ये आपका सही होगा। तो ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस हैं और आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा किस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस में। और आपको लॉजिक को अप्लाई करना होता है, लेकिन सेंटेंस इंप्रूवमेंट के इन क्वेश्चंस में ग्रामर की नॉलेज और रीडिंग स्किल्स आपकी होनी चाहिए, तभी आप वर्ड कॉम्बिनेशन को अप्लाई कर सकते हैं और तभी आप ग्रामर को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन रीडिंग बहुत ज़रूरी है, रेगुलर बेसिस पर रीडिंग बहुत ज़रूरी है। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर और इन ईमेल आईडी पर आप मुझे दे सकते हैं और इन अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.